इस वीडियो में हम chapter 5 के एक और वर्कशीट जो कि है HOTS वाला सेक्शन उसको सॉल्व करेंगे। इसमें चार क्वेश्चन गिवन है और चारों क्वेश्चन कॉन्सेप्ट बेस्ड है। जितना भी कॉन्सेप्ट हमने अभी तक पढ़ा है, जितना भी थ्योरीज पढ़ा है, अगर वो सब अच्छे से समझे होगे तो ये सारे क्वेश्चन आसानी से समझ सकते हो। लेकिन अगर इसमें कोई प्रॉब्लम होता है तो इस एक्सप्लेनेशन वीडियो को देख लो, सब क्वेश्चन आसानी से बना पाओगे। इससे पहले मैंने DAV class 6 के लिए जितने सारे वीडियोस बनाए हैं, सब्जेक्ट वाइज सभी वीडियोस प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, वहाँ से जाके सारे वीडियोस देख सकते हो। और एक और इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, रिसेंटली मैंने एक टेलीग्राम का ग्रुप बनाया है जिसको जाके डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, या तो टेलीग्राम पे डायरेक्टली सर्च करके भी चैनल का नाम सर्च करोगे ग्रुप आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। उसमें सारे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन और जो भी डाउट होगा वहाँ पे पूछ सकते हो। तो स्टार्ट करते हैं HOTS के पहले क्वेश्चन से। इसको ध्यान से समझना, क्वेश्चन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन जितना भी इजी हो सकता है उतना इजी तरीके से इसको हम समझाएंगे। यहाँ पे बताया गया है कि the selling price of an article is four by three of its cost price, find the profit percent. अब देखो प्रॉफिट परसेंट हो या लॉस परसेंट हो, उसके लिए पहले हमें प्रॉफिट कितना हुआ या लॉस कितना हुआ उसको रुपीज़ में जानना पड़ेगा। और इसको फाइंड करने के लिए हमें क्या चाहिए, दो चीज़ चाहिए, एक तो सीपी यानी कि कॉस्ट प्राइस और दूसरा एसपी यानी कि सेलिंग प्राइस। लेकिन यहाँ पे डायरेक्टली हमें ना सीपी दिया है ना ही एसपी दिया है, लेकिन हमें इनडायरेक्टली बता गया, बता दिया गया है कि सीपी और एसपी में क्या रिलेशन है। यहाँ पे देखो ध्यान से, सेलिंग प्राइस जो है of an article is four by three of its cost price. इसको हम लोग मैथमेटिकली लिखते हैं, ये क्या होता है ध्यान से देखो। सेलिंग प्राइस जो है वो इक्वल है four by three of cost price, मतलब कॉस्ट प्राइस जितना भी होगा ना उसका फोर बाई थ्री अगर हम लोग निकाल लें तो वो सेलिंग प्राइस हो जाएगा। अब देखो इसको और मैथमेटिकली प्योर मैथमेटिक्स में हम लिखेंगे तो ये ऑफ को हम लोग मल्टीप्लाई लिख सकते हैं, यानी कि सेलिंग प्राइस जो हो जाएगा इक्वल टू हो जाएगा फोर बाई थ्री ऑफ यानी मल्टीप्लाई कॉस्ट प्राइस। अब देखो हमें कुछ नहीं पता है, ना सेलिंग प्राइस पता है ना कॉस्ट प्राइस पता है, कुछ, कुछ भी पता नहीं है, तो हम लोग यहाँ पे मान सकते हैं, ठीक है। मान लेते हैं कि कॉस्ट प्राइस जो है थ्री हंड्रेड है, ठीक है। थ्री हंड्रेड ही क्यों, थ्री हंड्रेड इसीलिए क्योंकि अगर हम यहाँ पे सीपी की जगह थ्री हंड्रेड पुट करेंगे तो कैंसिल आउट ईजिली हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं let CP is equal to three hundred, ठीक है। इसी थ्री हंड्रेड से हम लोग परसेंटेज निकाल लेंगे। तो जब सीपी थ्री हंड्रेड होगा तो एसपी क्या हो जाएगा, SP will be equal to four by three ऑफ 300, है ना, क्लियर। इस वाले सीपी के जगह हम लोग 300 पुट कर दिए। अब देखो जब कैंसिल आउट करेंगे यहाँ पे तो ये 100 टाइम्स में कैंसिल आउट हो गया और 100 फोर जा 400, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एसपी इस क्वेश्चन के लिए। मतलब अगर सीपी हमारा 300 है तो एसपी 400 होगा। अब देखो मैंने यहाँ पे 300 लिया है ना, 300 के जगह तुम्हारा जो नंबर मर्जी है, तुम्हें 1000 मन है तो 1000 ले लो, तुम्हें 2000 मन है, 3000 मन है, जो नंबर मन है तुम ले सकते हो यहाँ पे 300 के बदले में। लेकिन मैंने 300 इसीलिए बस लिया है क्योंकि यहाँ पे कैंसिल आउट हो रहा था, 3 से कट जा रहा था, इसीलिए यहाँ पे हमारा होल नंबर मिला, नहीं तो फ्रैक्शन में आ जाता फिर दिक्कत होता। तो तुम्हारा जो भी मन 300 नहीं मन है 3000 लो, 3 ले लो, 30 ले लो, जो भी मन है ले सकते हो यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो सीपी और एसपी दोनों हमें मिल गया। अब हम प्रॉफिट फाइंड कर लेते हैं। प्रॉफिट क्या हो जाएगा, 400 माइनस थ्री हंड्रेड रुपीज़, है ना, इतना हो जाएगा प्रॉफिट, मतलब एक सौ रुपया, वन हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पे प्रॉफिट हो गया। अब देखो परसेंटेज प्रॉफिट आसानी से निकाल सकते हैं। क्या होता है, profit by CP into hundred percent. यहाँ पे प्रॉफिट क्या है, हंड्रेड रुपीज़ है प्रॉफिट, तो ऊपर हंड्रेड रुपीज़ लिख दिए। सीपी यहाँ पे कितना है, देखो सीपी हमने माना था थ्री हंड्रेड, तो यहाँ पे थ्री हंड्रेड लिखेंगे, ठीक है, और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड परसेंट से, तो यहाँ पे ये रुपीज़ रुपीज़ कैंसिल आउट हो जाएगा, हंड्रेड से थ्री टाइम्स में ख़त्म, हंड्रेड बाई थ्री परसेंट यहाँ पे बच रहा है, मतलब one hundred by three percent हो गया इसका प्रॉफिट। और इसको अगर मिक्स फ्रैक्शन में लिखें तो ये हो जाएगा thirty three whole one by three percent. Book में अगर मिक्स फ्रैक्शन में दिया होगा तो ये आंसर होगा और नॉर्मल फ्रैक्शन में तो ये आंसर होगा। अब देखना यहाँ पे अगर कोई दूसरा नंबर भी लोगे ना तो तुम्हारा परसेंटेज में इतना ही आंसर आएगा। एक बार ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के बताना। क्वेश्चन नंबर टू भी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन इसको भी आसान तरीके से हम समझेंगे। इसमें देखो क्या बताया गया है, in a school there are fifty student. एक कोई स्कूल है जिसमें कि फिफ्टी स्टूडेंट है, चलो हम लोग यहाँ पे लिख दिए simply in class six A, six A कोई क्लास है, उसका कोई यहाँ पे लेना देना नहीं है। Eighty eight percent of student passed in mathematics test, ठीक है, मैथ का टेस्ट होता है और एटी एट परसेंट जो है पास हो जाते हैं, ठीक है, eighty eight percent passed, clear. अब देखो 88% पास हुआ तो बाकी कितना होगा, 12% जो होगा फेल हो जाएगा, क्योंकि टोटल को हम लोग 100% मानते हैं। अगर इस 50 को अगर हम लोग 100% माने और उसमें से 88% जो है अगर पास हुआ है तो बाकी का 12% ही ना फेल होगा, ठीक है। तो हम लोग डायरेक्टली यहाँ पे लिख देते हैं फेल 12%। अब देखो बताया है the same number of boys and girls failed in the exam, मतलब बॉयज़ का नंबर और गर्ल्स का नंबर सेम है, मतलब अगर बॉयज़ दो फेल हुआ है तो गर्ल्स भी दो, अगर बॉयज़ तीन बॉयज़ अगर फेल हुआ है तो गर्ल्स में भी तीन ही गर्ल्स फेल हुई है। उसके बाद देखो बताया है if 42% of the total, चलो इसको बाद में हम लोग देखेंगे, ये दूसरा स्टेटमेंट है, कंप्लीटली डिफरेंट स्टेटमेंट है। तो अभी तक जो हमें दिया गया है उससे हम लोग फाइंड करते हैं कि हमें क्या-क्या पता चल सकता है।
हमें दिया गया है कि 88% पास हुआ है और 12% फेल हुआ है, तो हम फाइंड कर सकते हैं कि पास कितना हुआ नंबर में एक्चुअल में और फेल कितना हुआ। तो देखो पास में कितना हो जाएगा, 88% ऑफ 50, इतना ही ना पास हुआ, और फेल कितना हो गया 12% ऑफ 50, इसी 50 का 12%। इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 88 बाई 100 परसेंट मतलब बाई 100 ऑफ यानी कि मल्टीप्लाई 50, और इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 44। 44 बच्चा पास हुआ और देखो फेल कितना हुआ 12% ऑफ यानी मल्टीप्लाई 50, ये हो जाएगा 0, 50 से 2 टाइम में ख़त्म, 2 से ये 6 टाइम में, मतलब 6 स्टूडेंट जो है फेल हुआ। अब देखो टोटल था 50, 44 पास हुआ तो बाकी 6 ही ना होगा जो फेल हुआ होगा। ऐसे भी हम लोग देख सकते हैं, अगर ये 12 कैसे आया नहीं समझ में आ रहा तो वैसे भी देख सकते हो। तो यहाँ 44 पास हुआ तो 6 फेल हुआ। अब एक चीज़ हमें बताया गया है कि the same number of boys and girls failed in the exam, मतलब फेल करने वाला जो है ना उसमें बॉय भी सेम नंबर ऑफ बॉयज़ है, मतलब बॉयज़ का नंबर भी उतना ही है जितना गर्ल्स का नंबर है। तो टोटल देखो 6 है, तो इस 6 में बॉयज़ कितना हो जाएगा, बॉयज़ भी 3 हो जाएगा और गर्ल्स भी 3 हो जाएगी। इतना तो समझ में आ गया होगा कैसे कैसे हमें मिला। 3 लड़का फेल हुआ है और 3 लड़की फेल हुई है। उसके बाद अब देखो क्या पूछा गया है, if 42% of the total students are girl, total student का 42% गर्ल्स है, ठीक है। तो हम लोग निकालते हैं यहाँ पे, ध्यान से देखो। इसके बाद ये फर्स्ट पार्ट है P A R T part 1, उसके बाद पार्ट 2 इधर कर लेते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे बताया कि 42% of total students are girl, तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं 42% ऑफ टोटल स्टूडेंट कितना है 50, तो यही ना 50, 50 इक्वल टू क्या हो जाएगा, गर्ल्स हो जाएगी, नंबर ऑफ गर्ल्स हो जाएगा। तो नंबर ऑफ गर्ल्स हम लोग यहाँ से निकाल सकते हैं, गर्ल्स कितनी हो जाएगी 42% यानी कि बाई 100 ऑफ यानी कि मल्टीप्लाई और 50। यहाँ पे जब इसको सॉल्व करेंगे 52 या 100 और 2 से ये 21 टाइम्स में ख़त्म, मतलब गर्ल्स का टोटल संख्या, गर्ल्स का नंबर कितना हो जाएगा 21। क्लास में 21 गर्ल्स है जिसमें कि 3 गर्ल्स ऑलरेडी फेल हो चुकी है, हम लोग इधर कैलकुलेट कर चुके हैं। अब यहाँ पे देखो बताया गया है how many boys passed in the test, तो टेस्ट में लड़के कितने पास हुए, तो हमें पहले टोटल नंबर ऑफ बॉयज़ पता करना पड़ेगा। गर्ल्स अगर 21 है तो बॉयज़ कितना हो जाएगा, बॉयज़ हो जाएगा 50 माइनस 21, है ना, मतलब क्या हो जाएगा ये 29 बॉयज़ हो जाएगा, जब माइनस करेंगे तो हमें पता चला। और ये 29, 29 जो हुआ ये तो टोटल बॉयज़ हुआ, तो यहाँ पे हम लोग निकाल सकते हैं कि पास्ड बॉयज़, ठीक है, पास्ट कितना बॉय हुआ, पास कितना लड़का हुआ, ये जो 3 लड़का पास हुआ है इसको हम लोग हटा देते हैं, माइनस कर देते हैं।
तो ये ट्वेंटी नाइन माइनस थ्री कर देंगे तो हम लोग को पता चल जाएगा कि ट्वेंटी सिक्स बॉयज़ जो है वो पास हुआ है एग्जाम में। एकदम सिंपली हम लोग स्टेप वाइज स्टेप समझे, क्वेश्चन में क्या पूछा गया था और हमने सॉल्व किया। बस इसी को एकदम स्ट्रक्चर्ड वे में स्टेटमेंट के साथ एग्जाम में बना देना है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या पूछा गया है। इसमें बोला गया है कि the cost price of ten articles, मतलब दस सामान कोई भी आर्टिकल है जितने में खरीदा है, is equal to the selling price of eight, मतलब उतने में ही वो आठ सामान को बेचा है। मतलब दस सामान खरीद के लाया मान लो फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, और आठ ही सामान को वो बेच लिया फाइव हंड्रेड रुपीज़ में, मतलब यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। एकदम सिंपल क्लियर कट पता चल रहा है कि दस सामान को फाइव हंड्रेड में खरीद के लाया और फिर बेच लिया है आठ ही सामान को फाइव हंड्रेड, मतलब आठ ही सामान को बेच के उसका पूरा पैसा निकल गया, मतलब दो सामान का उसको फ़ायदा हो गया ना, दो सामान उसका बच ही गया ना। तो यहाँ पे वही चीज़ है, फाइंड द प्रॉफिट और लॉस परसेंट। तो लॉस परसेंट तो निकलेगा नहीं क्योंकि यहाँ पे सीधा बात है कि प्रॉफिट हुआ है। अब हमें सिर्फ ये फाइंड करना है कि प्रॉफिट कितना हुआ, और इसके लिए हमें क्या क्या चाहिए, सीपी चाहिए और एसपी चाहिए। जब तक सीपी और एसपी हम लोग को नहीं मिलेगा तब तक हम लोग प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट नहीं फाइंड कर सकते हैं। अब देखो यहाँ कैसे बनेगा ये क्वेश्चन। इसमें बताया गया कि the cost price of ten article is equal, वो इक्वल है selling price of eight article. तो हम लोग एक तरफ लिखते हैं सीपी ऑफ टेन आर्टिकल और एक तरफ लिखते हैं सेलिंग प्राइस यानी कि एसपी ऑफ एट आर्टिकल। अब हम लोग यहाँ पे मान लेते हैं कि सेलिंग प्राइस जो एट आर्टिकल का है एट हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। ऐसा ही हम लोग मानेंगे जो कि एट से डिवाइड हो जाए। यहाँ पे कुछ भी मान सकते हैं, तुम्हारा मन है सिक्सटीन हंड्रेड मानने का, तुम्हारा मन है ट्वेल्व हंड्रेड मानने का, जो नंबर मानने का मन है तुम मान सकते हो। लेकिन ऐसा नंबर हम लोग यहाँ पे कंसिडर करेंगे जिससे कि कैंसिल आउट आसानी से हो जाए। तो यहाँ पे देखो सेलिंग प्राइस एट आर्टिकल्स का एट हंड्रेड रुपीज़ हम लोग मान लिए, और ये जो है इक्वल है इसके, मतलब टेन आर्टिकल्स का सीपी क्या हो जाएगा, वो भी एट हंड्रेड होगा, ठीक है। यहाँ पे बताया गया है सीपी ऑफ टेन आर्टिकल्स और SP of eight articles are equal, दोनों बराबर है, वही चीज़ हमने कर दिया। उसके बाद देखो सीपी ऑफ वन आर्टिकल क्या हो जाएगा, मतलब टेन आर्टिकल एट हंड्रेड में तो खरीदा, लेकिन वन आर्टिकल उस हिसाब से कितने में खरीदा होगा, तो eight hundred by ten rupees में ये वन आर्टिकल का कॉस्ट हो गया। इसको सॉल्व करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि एट्टी रुपीज़ में एक सामान खरीदा है, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो सेलिंग प्राइस भी हम लोग को पता चल जाएगा वन आर्टिकल का, S P of one article, तो ये हो जाएगा eight hundred by eight rupees, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा वन हंड्रेड रुपीज़। मतलब एक सामान का कॉस्ट प्राइस हमने निकाल लिया और एक सामान का हमने सेलिंग प्राइस निकाल लिया, क्योंकि नंबर ऑफ सामान, नंबर ऑफ आर्टिकल्स अलग अलग था ना दोनों तरफ, इसीलिए हमने हमने दोनों तरफ सेम कर दिया, एक एक सामान के लिए दोनों चीज़ निकाल लिया।
अब हम लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट निकाल लेंगे कि एक सामान पे उसको कितना प्रॉफिट हुआ या कितना लॉस हुआ। तो यहाँ पे दिख रहा है कि एक सामान वो 80 में ख़रीदा है और एक सामान को उसने 100 में बेचा है, इसका मतलब यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। तो प्रॉफिट क्या हो जाएगा, profit will be equal to hundred rupees minus eighty rupees. इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा twenty rupees, twenty rupees profit हुआ है। अब तो परसेंटेज प्रॉफिट निकालना आसान हो गया ना। Percentage profit will be equal to profit by C P multiply by hundred percent, ठीक है। इसको सॉल्व करते हैं। अब प्रॉफिट क्या था हमारा, ट्वेंटी रुपीज़ था। सीपी यहाँ पे क्या था, सीपी था एट्टी रुपीज़, तो एट्टी लिख देते हैं, एट्टी रुपीज़, और मल्टीप्लाई कर देते हैं हंड्रेड परसेंट से। सॉल्व करेंगे ये ट्वेंटी फोर या एट्टी होगा और फोर से ये ट्वेंटी फाइव परसेंट, मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट यहाँ पे फ़ायदा हो गया उस इंसान का, ठीक है। तो यही चीज़ हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था और हमने यहाँ पे सॉल्व कर दिया। अब आपका एक काम है कि यहाँ पे मैंने जो 800 कंसीडर किया है, यहाँ पे कोई भी और रैंडम नंबर कंसीडर करके फाइंड आउट करना और कमेंट में मुझे लिख के बताना कि 25% आंसर आ रहा है या नहीं। अब आते हैं HOTS के सबसे लास्ट क्वेश्चन पे और सबसे कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में बहुत सारे बच्चों को कन्फ्यूजन होता है कि क्या पूछ दिया है, इतना लंबा लिख दिया है, स्टेटमेंट समझ में ही नहीं आ रहा है। तो इस क्वेश्चन को इतने ईजी तरीके से समझेंगे कि ये क्वेश्चन याद ही हो जाएगा। कभी भी एग्जाम में आएगा ऐसा क्वेश्चन, उसको बहुत अच्छे से समझ पाओगे और ईजिली हैंडल भी कर पाओगे। इसमें देखो बताया है क्या कि फाइंड द नंबर, हमें एक नंबर फाइंड करना है सबसे पहली बात। बाय एडिंग, मतलब हमें ऐड करके नंबर को फाइंड करना है, किसी दो नंबर को हमें ऐड करना है और उसका आंसर बताना है। इतना तक तो समझ गए। अब देखो किसको किसको ऐड करना है, हमें दो या तीन चीज़ तो दिया ही होगा। इसमें इस क्वेश्चन में हमें दो चीज़ दिया है जिसको हमें ऐड करना है। पहला जो है यहाँ से लेकर यहाँ तक है, देखो टू द तक है ना, यहाँ तक है। पहले हम इतना को सॉल्व करेंगे, इस स्टेटमेंट को मैथमेटिकली लिखेंगे और सॉल्व करेंगे। उसमें उसको ऐड करेंगे किसमें, यहाँ से यहाँ तक के वाले स्टेटमेंट के सॉल्यूशन में, ठीक है। दो नंबर हमें मिलेगा, यहाँ से यहाँ तक को सॉल्व करेंगे तो एक नंबर मिलेगा और यहाँ से यहाँ तक को सॉल्व करेंगे तो एक नंबर हमें मिलेगा और उस दोनों को ऐड कर देना है, हमें एक नंबर फाइनल आंसर मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे हम फर्स्ट पार्ट को पहले सॉल्व करते हैं कि फर्स्ट पार्ट में हमें क्या फाइंड करना है। हमें बोला गया है thirty three whole one by three percent, तो हम लोग लिख देते हैं thirty three whole one by three percent, clear. Of बोला गया तो ऑफ लिख देते हैं यहाँ पे, वन बाई थ्री है तो वन बाई थ्री लिख देते हैं। उसके बाद फिर से ऑफ है तो फिर से ऑफ लिख देते हैं। उसके बाद predecessor of the smallest five digit number, मतलब स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट नंबर का प्रीडिसेसर बोला गया है लिखने, तो क्या हो जाएगा, स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट नंबर कौन है बताओ, स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट नंबर है वन और उस पर चार जीरो, ठीक है। इसका प्रीडिसेसर लिखने बोला है तो हम लोग माइनस वन कर देंगे, हो गया प्रीडिसेसर। इतना तक तो समझ गए, जो बोला गया था हम हमने उसको मैथमेटिकली लिख दिया बस। अब इसमें ऐड करना है, ठीक है, इसमें जो ऐड करना है उसको हम लोग बाद में सॉल्व करेंगे, पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, कितना आता है देख लेते हैं। देखो thirty three whole one by three percent को हम लोग लिख सकते हैं हंड्रेड बाई थ्री और परसेंट के बदले में नीचे क्या आ जाता है? बाई हंड्रेड, मतलब वन बाई हंड्रेड एक और आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ऑफ यानी कि मल्टीप्लाई, वन बाई थ्री तो वन बाई थ्री बचपन से है, ऑफ यानी कि फिर से मल्टीप्लाई, और इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, चार गो नाइन, है ना, फोर टाइम्स नाइन। अब इसको सॉल्व करते हैं, हंड्रेड हंड्रेड कैंसिल आउट, ये थ्री थ्री या नाइन हो जाएगा, और नाइन से जब ये कैंसिल आउट होगा तो क्या हो जाएगा, वन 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 वन, ठीक है, ये थ्री भी कट गया, ये थ्री भी, मतलब इस साइड में हमारा आंसर आ गया one thousand one hundred eleven, ठीक है, इस साइड में हमारा आंसर आ गया। उसके बाद दूसरा पार्ट को अब सॉल्व करते हैं। दूसरे पार्ट में हमें बताया गया कि सक्सेसर ऑफ, किसी का सक्सेसर हमें बताना है, Successor of the smallest number, किसी स्मॉलेस्ट नंबर का हमें सक्सेसर बताना है। तो पहले हम स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करेंगे, उसमें एक ऐड कर देंगे, Successor of smallest number, but कौन सा smallest number, smallest number formed by the digits of four composite number, first four composite number, ठीक है। तो देखो फर्स्ट फोर कंपोजिट नंबर कौन होगा, पहला नंबर्स हम लिखते हैं, कुछ नंबर्स लिखते हैं, one two three four five six seven eight nine ten, ये पहला कुछ नंबर हो गया। अब इसमें देखते हैं कंपोजिट कौन है, वन तो ना तो प्राइम है ना कंपोजिट, हटा दो। इसके बाद टू जो है प्राइम है, कंपोजिट हमें चाहिए, थ्री भी प्राइम है, फोर जो है कंपोजिट है, फाइव भी प्राइम है, सिक्स फिर कंपोजिट है, सेवन जो है ये भी प्राइम है, एट कंपोजिट है और नाइन कंपोजिट है। चार कंपोजिट तो हमें मिल चुका है, देख लो ध्यान से, है ना। तो चारों कंपोजिट से हम एक सबसे छोटा नंबर बनाते हैं, तो हम लोग लिखेंगे smallest, S M A double L E S T, smallest number. इस कंपोजिट, इस कंपोजिट नंबर से बना हुआ स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगा, ये हो जाएगा four thousand six hundred eighty nine. ये बन गया स्मॉलेस्ट नंबर कंपोजिट नंबर से। अब देखो इस स्मॉलेस्ट नंबर का हमें सक्सेसर फाइंड करना था, है ना, तो हम लोग फाइंड करते हैं सक्सेसर, ठीक है। सक्सेसर क्या हो जाएगा, four six eight nine plus one, तो ये हो जाएगा फोर सिक्स नाइन, यहाँ पे फोर होगा ना, फोर सिक्स नाइन जीरो। ये दूसरा नंबर हमें मिल गया। हमने इस साइड से यहाँ तक सॉल्व किया तो हमें मिला ये नंबर, और पहले वाले पोर्शन को हमने सॉल्व किया तो हमें मिला ये नंबर। अब इस दोनों का ऐड कर देना है सिंपली, जो कि बोला गया था find number, find the number by adding, तो हम लोग ऐड कर देते हैं बाई एडिंग, ठीक है। बाई एडिंग क्या हो जाएगा, फोर सिक्स नाइन जीरो और उसमें ऐड कर देंगे वन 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 वन, इस दोनों का ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन, उसके बाद इधर नाइन वन टेन, टेन का जीरो बचा वन, सिक्स और वन सेवन और वन एट, उसके बाद फोर और वन फाइव। तो इस तरह से हमें जो पूछा गया था हमने फाइंड आउट कर लिया, हमारा आंसर हो गया फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड वन। इसको बहुत अच्छे से सुंदर से स्टेप वाइज जैसे हमने बनाया उसी तरीके से अपने कॉपी में मेरे से अच्छा हैंड राइटिंग में लिख लेना, और ऐसा जब एग्जाम में बना दोगे तो आसानी से फुल मार्क्स आ जाएगा।
तो इस तरह से हमने HOTS के सारे क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया। जितना भी क्वेश्चन था बहुत कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन मैंने ट्राई किया कि जितना ईजी मेथड से हो सके उसको आपके सामने एक्सप्लेन करूँ। तो I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मुझे कमेंट करके बताना और इस वीडियो को अपने क्लासमेट के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।